हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले रामकुमार अपनी पत्नी माधुरी और बेटे कार्दिक के साथ में सर्जनपुर गाउं में रहता था इस महंगाई के दोर में रामकुमार को अपना घर चलाने में बहुत परिशानी हो रही थी रामकुमार पड़ा लिखा नहीं था वो पीशे से चोर था दोसरों के घरों में चोरिया करकी वो अपना घर चलाता उसकी पत्नी उससे समझाने की बहुत कोशिश कर दी लेगिन वो किसे के बाद नहीं सुनता एक दिन दे रात वो हीरो का हार लेकर अपने घर लोड़ता है और माधुरी को दिखाता है ये देखो हीरो का हार सुन्दर है ना इसे देखते ही मेरी आखे इस पर थम गई थी मैंने आपको कितनी बार मना किया है कि अपनी चोरी करने वाली आदत छोड़ दीजिए कल को कहीं आप पकड़े गए तो मेरा और कार्ति का क्या होगा हम तो कहीं के नहीं रह जाएंगे अरे माधुरी तुम भी कितना डरती हो इतने सालों से मैं चोरी कर रहा हूँ जब आज तक नहीं पकड़ा गया तो अब क्या पकड़ा जाऊंगा अरे तुम डरो मत कुछ नहीं होगा मुझे अब दिन रात इतनी बड़ी बड़ी चोरिया करते रहते हो कैसे न डरू कहीं किसी दिन किसी पुलिस वाले के हत्ते चड़ गए न तो समझो आगे की जिन्दिगी जेल में ही काटनी पड़ेगी मैं तुम से क्या पूछ रहा हूँ और तुम क्या बोले जा रही हो मैं कुछ गलत नहीं बोल रही हूँ बलकि आपको गलत रास्ते पर जाने से रोक रही हूँ अरे मैं कुछ भी गलत नहीं कर रहा हूँ, मुझे बहुत सारे पैसे का माने है, जिससे मैं अपने परिवार को हर सुक्सुविदा दे सकूँ, उसके लिए मुझे जो मर्जी करना पड़ जाए। अपने दूद पी लेना और टाइम से सोजा कितना पढ़ेगा। सोचिए, उस दिन का, जिस दिन मैं पुलिस वाला बन के आऊँगा, वर्दी पहन के आऊँगा, आपके सामने रहूँगा, आपको कितनी खुशी होगी न? बेटा, तुझे अपना सपना पूरा करते देख मुझे खुशी नहीं होगी, तो भला किसी होगी, चल अब तू पढ़ ले, मैं जाती हूँ, लेकिन हाँ, याद से दूद जरूर पी लेना। हाँ मा मैं पी लूँगा, आप चिंता मत करो, आप अराम से जाकर सोजाओ, ठीक है मैं जाती हूँ, तू भी पढ़कर टाइम से सोजाना। मैं कितना खुश हूँ, बेरी मैनत सफल हो गई, अब हमारे सारे सपने पूरे होंगे। हाँ बेटा जरूर होंगे, आज सच में तूने हमारा सर फक्र से उचा कर दिया, आज मैं बहुत खुश हूँ। खुश नहीं हो कि आप। ऐसी बात नहीं है बेटा, मैं भी बहुत खुश हूँ, तुछे काम्याब देखकर। ठीक है मा, आज मेरे डूटी का पहला दिन है, मुझे लेट नहीं हो न, मैं चलता हूँ, अभी मैं चलता हूँ, शाम में आता हूँ। कार्तिक वहां से चला जाता है, जिसके बाद माधुरी राम कुमार से बोलती है। सुनिये जी, अब आप चोरी करना छोड़ दीजिये, अब आपका बेटा पुलिस ऑफिसर बन गया है, और उसे पता चला कि उसके पिता चोर है, तो सोची उसके दिल पर क्या भी देखी, बाकि आप खुद तो समझदार है ही। अरे तुम फिर से शुरू हो गई, अरे कभी तो अपना ये भाशन छोड़ दिया करो। मैं भाशन नहीं दे रही हूँ, बल्कि आपको समझा रही हूँ, अब आप सिर्फ एक चोर नहीं, बल्कि एक पुलिस वाले के पिता भी हैं। पिता जी, आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, इस पीतर की मूर्ती को चोरी करने के लिए आई थे आप। पेटा मैं तुम से जूट नहीं बोलूँगा, वैसे आया तो मैं ये मूर्ती चुराने था, लेकिन तुझे ये बात कैसे पता। पिता जी, मैं हमेशा से जानता था कि आप एक चोर हो, लेकिन मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था, क्योंकि मुझे लगता था कि जो कुछ भी आप करते हो, वो अपने बच्चे परिवार वालों के लिए करते हो। बेटा मैं वादा करता हूँ, जल्दी इस आदत को छोड़ दूँगा, क्या करू पुरानी आदत है न, इतनी जल्दी तो जाएगी नहीं। पिता जी, पिता जी, मेरे भोले पिता जी, मैं ये नहीं चाहता कि आपकी आदत चाहे, अरे, अभी तो मैंने वर्दी पहनी है, अभी तो कमाना शुडू भी नहीं किया, और आप अपना धंदा बंद कर रहे हो, आप एक काम करो, शाम को मूर्ति न, बाहर भेजने के लिए गारी में रखी जाएंगी, उस समय आप आईएगा, और सारी मूर्ति चुडा कर जाके बेच दीजेगा, और जो पैसे मिले, दोनों बाप बेटे बाट लेंगे, बेटा तुम एक पुलिस वाले होकर, मुझे चोरी करने से रोकने की जगा, चोरी करने के लिए बोल रहे हो, पिता जी, मैंने आपको बच्पन से चोरी करते हुए देखा है, और मा को पुलिस वालों से डढ़ते हुए देखा है, इसलिए मैंने सोचा, क्यों न मैं पुलिस वाला बन जाओं, ताकि मैं आपको बचा सकूँ, और मा का डढ़ना भी तो सही है, लेकिन अब, अब किसका अब तो मैं खुद पुलिस वाला हूँ, अब आपको कोई छूबी नी सकता, अब हम दोनों बाप बेटे मिलके बहुत पैसा कमाएंगे जब भी कार्थिक के पास कोई रिपोर्ट लिखवाने आता, तो वो कोई कारेवाही ही नहीं करता, गाओं के लोग बहुत परिशान थे, उसे गाओं में एक जनको नाम का चलाक और बुद्धिमान आदमी था, जो काफी समय से कार्थिक और रामकुमार पर नजर रखे एक दिन, वो दोनों को चोरी करते हुई देख लेता है, अच्छा, तो ये माजरा है, ये दोनों बाप बेटा मिलकर चोर पुलिस का खेल खेल रहे हैं, और गाओं वालों को पागल बना रहे हैं, इन्हें तो मज़ा चकाना ही पड़ेगा, इंस्पेक्टर साब को मेरा नमस्कार, मेरा नाम जनकु है, मुझे आप से बहुत जुरूरी बात करनी है, हाँ बोलो, क्या बात करनी है, मुझे खबर मिली है, कि गाओं की जंगल में जो गुपा है, उसमें डाकों ने बहुत सारा दन और खजाना चुपा कर रखा है, अग सुनने में तो यह आया कि डाको अब उस गुफा में नहीं है, लेकिन डर तो लगता ही है न, अगर आप जैसा कोई दमदार साथी मेरे साथ जाए, तो मैं खुछ चला जाओ, इसमें मेरा क्या फाइदा? अगर आप मेरी मदद करेंगे, तो मैं उस धन का बटवारा करने के जनकू की बाद सुनकर कार्तिक खुश हो जाता है, और उसकी मदद करने को तयार हो जाता है, जिसके बाद रामकुमार की पास वो जाती है, और उसे सब कुछ बताते हैं, और रात होती ही, सब ही गुफा की तरफ निकल जाते हैं, जैसे ही कार्तिक और रामकुमार गुफा क के अंदर घुशते हैं जनकु एक बड़े से पत्थर से गुफा का रासा बन कर दीता है और वहां से चला जाता है दोनों गुफा के अंदर भूखे प्यास से तड़प रही थे जनकु दो दिन बादा कर वो पत्थर हटाता है दोनों बहुत ही कमजोर हालत में बाहर निकलते ह तुमने ये ठीक नहीं किया क्यों मैंने इसे क्या किया तुमने हमें धोका दिया अब देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूं मैंने आपको दोखा नहीं दिया बलकि आपने और आपके बेटे ने मिलकर गाउवालों को दोखा दिया है और उन्हें लूट रहे हो आप लो सुधारने का वादा करती हैं जिसके बाद रामकुमार अपनी काबिलियत के हिसाब से काम धून कर मेहनस से कमाए करना शुरू कर देता है और कार्तिक भी चार बाजी छोड़कर अपनी ड्यूटी इमानदारी से निभाने लगता है चांदनी अपनी माता पिता के जाने के बाद अपने चाचा जी वीर सिंग के साथ रहा करती चांदनी के चाचा जी बहुत ही गुस्से बाले थी जिसके चलते चांदनी उससे ज़्यादा बात नहीं करती थी वो जो भी बोलते थे उसे चुप-चाप मान लिया करती एक दिन व प्रफिस के काम से बहार जाने वाला हूँ, अब तुम्हें कोई परेशान भी नहीं करेगा। जब तुम उसे प्यार नहीं करती, तुम उसे क्यों पूछ रही हो, जब मेरा काम खतम हो जाएगा, तो आ जाऊँगा। अशोक और चांदनी एक दूसरे से बाते कर रहे थे, कि तभी वीर सिंग घर आता है, और हॉल में बैटकर चांदनी को आवास देने लगता है। चांदनी कहा हो तुम, जल्दी से मेरे लिए एक ग्रास पानी लेकर आओ, चांदनी जी चाचा जी अभी आती हूँ, छत पर कपड़े धो रही हूँ, देखो चाचा जी आ गए हैं, वो कभी भी उपर आ सकते हैं, तुम जाओ जल्दी से। ठीक है, चला जाओंगा, लेकिन पहले तुम ये बताओ, मुझसे प्यार करती हूँ ना? हाँ, ठीक है, मैं भी तुम से बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन भगवान के लिए तुम ये आ से जाओ, आज तुम्हें कपड़े धोने में कोई जादा ही समय लग गया, कोई और भी था गया, तुमारे सा चत पर? ना, नहीं चाचा जी, मैं तो अकेली हूँ छत पर, और धुल गए मेरे कपड़े, मैं तो अभी इने दुप में डाल कर आती हूँ, हाँ? ठीक है, ठीक है, जल्दी आओ, मुझे तुम से कुछ जरूरी बात करनी है, जी आप चली, मैं आती हूँ. वीर सिंग वहाँ से चला जाता है, थोड़ी देर बाद चांदरे भी नीचे आती है. जी चाचा जी, कहिए, आपको क्या बात करनी थी? मैंने तुम्हारी शादी के लिए एक लड़गा पसंद किया है, वो लोग तुम्हें कल देखने आने वाले है, तुम्हें जो भी तैयरी करनी है, कर लेना, वो मेरे से पैसे ले लेना. जी चाचा जी, शादी, वो भी इतनी जल्दी, मैं तो अभी पढ़ना चाहती हूँ, अभी तो मेरे कॉलेज का दूसरा ही साल चल रहा है, मुझे मेरी पढ़ाई भी तो पूरी करनी है. मैंने तुम्हें से तुम्हारी राय नहीं मांगी है, अपना फैसला सुनाया है. वीर से गितना कहकर वहां से चला जाता है, चांदी अपनी शादी की बास सुनकर रोने लगती है, तब ही उसकी सहली गीता का फोन आता है, चांदी उसे सारी बाते बताती है, जिसे सुनकर गीता बोलती है. देख चांदी अभी भी समय है, तु एक बार अपने चाचा जी को अपने और अशुक के रिष्टे के बारे में बता दे, विचारा कितने सालों से तेरा इंतजार कर रहा है, तुझे उसे अच्छा लड़का नहीं मिलेगा, तू क्या चाती है, जैसे शादी से प्यार के लि नहीं कर सकती, उन्होंने मेरी लिए बहुत कुछ किया है, ठीक है तो फिर कर अपनी सिंदगी बरवाक्तू, मैं भी तेरी कोई मड़त नहीं कर पाऊंगी, गीता फोन रख देती है, और चांदी नहीं भी अपनी शादी को अपनी किसमत समझ कर चुप चाप बैट जाती है, अगले दिन लड़के वाले उसके घर आती है, और चांदी नहीं सब के सामनी अपनी पढ़ाई पूरी करने की बात रखती है, जिस पर लड़का अमिद कहता है, बसे तीसी बात, आप चिंदा मत करिये, मैं आपका एड्मिशन बेस्ट कॉलेज में करवाऊंगा, आप जितन अपनी पगड़ी की शान कम नहीं होने दे सकते, यस शादी को कोई नहीं रोख सकता, वीर सिंग की बात सुनकर जहां एक तरफ लड़के वाले खुश थे, तो वहीं चांदनी दुखी थी, लेकिन अपने चाचा जी की पगड़ी की शान की चलती, वो कुछ नहीं बोल पात समय बीता है, चांदनी की शादी की तयारियां जोरो शोरो से हो रही थी, तभी घर लोटते समय अशोक की मुलाकात अमित से होती है, जो की बीच रासे में दारूपी कर लड़कियां छेड़ रहा था, तभी वो उसकी पास जाता है यह क्या बत्तमीजी है, इन दोनों लड़कियों को जानी दो, वर ना अच्छा नी होगा क्यों यह लड़की तुझे तेरी बहन लगती है क्या, जो इनके छेड़ने पर तुझे मिर्ची लग रही है हाँ, लगती है, यही समझो, इस तरह से लड़कियों को छेड़ना अपराद है, मैं अभी पुलिस को फोन करता हूँ अच्छा, तेरे अंदर इतनी हिमत आ गई कि तुझ अब पुलिस को बलाएगा हाँ, हिमत है, अभी बलाता हूँ अशोक जैसे ही फोन निकाल कर पुलिस को कॉल करने लगता है, अमित अशोक के उपर गंदे से वार करता है और दोनों की बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है, तभी वहाँ बेना बुलाई ही पुलिस आ जाती है अमित पुलिस को देखकर अशोक को धका मार कर वहाँ से भाग जाता है पुलिस वाले अशोक को डॉक्तर के पास लेकर जाते हैं और उसका इलाज करवाते हैं थोड़ी दिर बाद अशोग घर लोटता है और चांदनी के घर बहुत सारे महमानों को देखकर उसकी मा कमला से पूछता है मा, चांदनी के घर में कुछ है क्या? इतने सारे महमान क्यूं है? बेटा, हमारी चांदनी की साधी तै हो गई है, बस उसी की तयारी चल रही है तभी तो शादी की तैयारी हो रही है मा आप भी जानती हो कि अंकल जी कैसे है और वो कैसा बढ़ता हो करते चांदी के साथ अरे आपको लगता है उन्होंने एक बार भी पूछाओगा उससे कि उसके मन में क्या है बेटा बात तो तु सही कह रहा है लेकिन ये उसके घर का मामला है हम कुछ नहीं कह सकते कामला इतना कहकर वहां से चली जाती है अशोग जैसे तैसे करके चांदी से मिलने के लिए उसके घर जाता है और चांदी उसे देखकर हैरान रह जाती है प्यार मुझ से और शादी किसी और से कभी तो अपने लिए सोच लिया करो खुश रह पाओगी शादी के बाद तुम नहीं रह पाओंगी चानती हूँ लेकिन मैं शादी से मना करके अपने चाचा जी की पगड़ी भी समाज में नहीं उचा सकती पिचाहे उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े तुम उन्हें चाहे पिता ही क्यों ना मानो लेकिन वो वो तुम्हें बेटी नहीं मानते उन्होंने तुम्हें एक अनाज समझ के पाला है वन्ना तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करते ये लड़का कौन है? किसकी फोटो है ये? इसी के साथ मेरी शादी होने वाली है नहीं, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए ये लड़का बिर्कुल अच्छा नहीं है ये शराबी आयाश है मैं इसे आजी मिलके आ रहा हूँ बस करो अशुक, इस बार तुम्हारा जूट काम नहीं आएगा इस बार मेरी शादी कोई नहीं रोक पाएगा मेरे लिए मेरे चाचा जी की पगड़ी की शान ही सब कुछ है देखो, तुम्हें मुझसे शादी नहीं करनी, कोई बात नहीं, ठीक है लेकिन इससे भी मत करो, ये सही नहीं है माना मेरे चाचा जी मुझे कोई खास पसंद नहीं करते लेकिन वो इतने बेकाल लड़के से मेरी शादी नहीं करवाएगे ये लड़का उन्होंने को सोच समझ कर ही पसंद किया होगा तुम्हें मेरी कसम है, तुम्हें शादी को रोकने की कोशिश नहीं करोगे चांदनी अशोक को अपनी कसम देकर कुछ भी करने से रोक लेती है उन दोनों की बाते वीर सिंग दरवाजे के पास खड़ा सुन रहा था लेकिन वो अपने फैसले पर कोई सोच विचार नहीं करता शादी का देना आ जाता है चांदनी दुलहन बनकर स्टेज पर जाने के लिए तयार होती है तब ही वीर सिंग अमित को फोन पर बाती करता सुन लेता है एक बार ये शादी हो जाए और मैं इसे लेकर देश से बाहर चला जाओ फिर पढ़ाई छोड़ो ये घर से भी बाहर ने निकल पाएगी सिर्फ घर का काम करेगी नौकरानी बनकर मैं शादी करके बीवी नहीं नौकरानी ला रहा हूँ बागी रहूँगा तो मैं तुम्हारे साथ ही अमित की बाती सुनकर वीर सिंग को यकीन हो जाता है अशोक सच बोल रहा था और वो बाहर जाकर सब के सामने कहता है वीर सिंग अमित और उसके परिवार वालों को धक्के मार कर वहां से निकाल देता है और शादी तोड़ देता है साथ ही चांदनी से उसकी जबरदस्ती शादी करवाने के लिए माफी मांगता है इस तरह सी चांदने की जिंदगी भी खराब होने से बच जाते है और उसके चाचा जी की पगड़ी पर भी कोई आंच नहीं आती गनपत गाउं का बहुत जाना माना पंडित था गाउं की लोग उस पर बहुत विश्वास करते थे उसकी कई हुई किसी भी बात को कभी नहीं टालते थे एक दिन गाओं की एक प्यारी नाम की एक औरत उसके पास आती है पंड़त जी मेरी मदद कीजिए मैं बहुत परिशान हूँ आपके सिवा मेरी कोई मदद नहीं कर सकता है बताओ तुम्हें क्या परिशानी है और मैं किस तरह से तुम्हारी मदद कर सकता हूँ पंड़ जी, मैं अपने पती से बहुत परेशान हूँ, वो मेरी बिल्कुल भी नहीं सुनते हैं, आप कुछ ऐसा करिए कि वो मेरी सुनने लगें, और अपने माँ बापको मुड़ करना देखें लेकिन ये तो गलत है, मैं ऐसा नहीं कर सकता अरे पंड़ जी, आप भी क्या सही और गलत के चकर में पड़े हुए हैं, आप तो बस अपनी दक्षना पर ध्यान दीजी, अगर आपने ऐसा कर दिया तो मैं आपको बहुत पैसे दूँगी गनपत प्यारी की लालज भरी बातों में आ जाता है, और प्यारी को उसके पती को काबू में करने का उपाय बता देता है, जिसके बदले में उसे बहुत पैसे मिलते हैं, वो पैसे लेकर पीछे मुरता है, सामने अपनी पतनी लक्षमी को खड़ा पाता है लक्ष्मी ऐसे भूत बनके क्यों खरी हो हटो रास्ते से सुनिये जी आप ये सही नहीं कर रहे एक पंडित होकर किसी का घर बर बात करना अपनी शिक्षा का गलत प्रियोग करना अच्छी बात नहीं अपना नाम लक्ष्मी रखने से घर में कोई लक्ष्मी आनी जाती है उसके लिए दिमाग लगाना पड़ता है और मैं उस वारत का घर बसा आ रहा हूँ बिगार नहीं रहा हूँ आप बिगार ही रहे हैं आप नहीं जानते वो अरत कितनी तेज है वो अपनी पती को अपनी कपसे में करके एक बूढ़ी सास ससूर को घर से बाहार निकालना चाहती है वो कुछ भी करे हमें उसे क्या हमें तो धन से मतलब है धन चाहिए हमें बस ए भगवान कैसा पती दिया है आपनी मुझी जब दिखो पैसों की पीछे ही भागता रहता है कुछ दिनों बाद लक्षमी अपने माई के जाने के लिए तयार हो रही होती है तभी गाउं की चमपा मनी हारन वहां आती है कहां हो दिदी? चूड़िया लेलो काच की हरी हरी चूड़िया दिदी हरी चूड़िया लेलो हरी चूड़िया आज सुबा से बौनी नहीं हुई है घर में कुछ खाने को भी नहीं है अच्छा हुआ तुम आ गई क्यों कि मैं खुद तुम्हारे पास आने वाली थी क्यों दिदी? कोई काम था क्या आपको? हाँ काम था लेकिन ये बात तुझे सिर्फ अपने तक ही रखनी होगी बहुत विश्वास करके मैं तुझे ये काम बता रही हूँ अगर तुने मेरे ये काम कर दिया ना तो मैं तुझे रोज के सौ रुपे दूँगी अरी दी दी ऐसा भी क्या काम है जिसके लिए आप मुझे रोज के सौ रुपे देने के लिए तयार हो मैं आज माई के जाने वाली हूँ मुझे पता लगा है कि मेरे माई की जाते ही मेरे पती बहुत सारा समान लेकर कहीं चले जाते हैं मुझे पता करना है कि वो कहां जाते हैं कहीं उनका कोई और चक्कर तो नहीं चल रहा हाई दीदी आप अपने ही पती की जासूसी कर रही हो और अगर कहीं सच में आपके पती का चक्कर चल रहा होगा तो बिना बात कि आपका घर तूट जाएगा और इल्जाम मुझे पर लगेगा ना बाबा ना ये सब मुझसे नहीं होगा आप खुद ये काम क्यों नहीं करती तुम मेरी बात नहीं समझ रही हो मुझे सब जानते हैं इसलिए मैं ये काम तुम्हें करने को कह रही हूँ मुझे अपने पती की सच्चाई जानना जरूरी है एक बार का हो तो मैं शक ना भी करूँ लेकिन हर बार मेरे जाते ही तो कहां जाते हैं मेरे लिए जानना जरूरी है इस काम के बदले में पांसो नहीं बलकि हजार भी देने को तयार हूँ मैं ये काम करने में वैसे कोई बुरा ही तो नहीं है रूस की कमाई भी अच्छी हो जाएगी, ठीक है, मैं ये काम करने को तयारूँ चमपा वहाँ से चली जाती है, थोड़ी देर बाद गनपत हाथों में साड़ी लेकर लक्षमी के पास आता है ये देखो, तुम्हारे लिए कितनी सुन्दर सुन्दर साड़ी लेकर आया हो मैं, इसे भी अपने साथ लेकर जाना ठीक है, ले जाओंगी, मुझे लग रहा है, आपको मेरे माई के जाने की बहुत खुशी है, इसलिए नई साड़ी लेकर आये हो कुछ देर बाद गनपत लक्षमी को लेकर स्टेशन जाता है, और उसे ट्रेन में बिठाकर अपने घर लोट आता है अगले दिन अपना सामान पैक करके घर में ताला लगाकर दूसरे गाओं की और चला जाता है दूसरी तरफ चमपा भी उसका पीछा करते हुए उसके पीछे चल देती है, गनपत गाओं के चोराहे से रिक्षा लेकर निकल जाता है उसका पीछा करते हुए चमपा देखती है कि गनपत दूसरे गाउं के एक जंगल में जाता है और एक जोपड़ी में घुश जाता है और कोई लड़की उसके लिए पानी लेकर आती है गनपत उसका हाथ पकड़ लेता है दीदी का शक तो बिल्कुल सही है इनके पती का तो सच में चक्कर चल रहा है उनको तो बता नहीं पड़ेगा दीदी, आपको पता है, आपका शक बिल्कुल सही है, आपके पती का चक्कर चल रहा है किसी लड़की के साथ, वे सारा सामान इस लड़की के लिए ही लाती है, मैंने उन्हें देती हुए देखा है, मुझे इन्हें रंगे हातों पकड़ना है, मैं कल ही वापस आ रही हूँ, गनपत मंदिर में बैठा पूजा कर रहा है। जूट मुझे सुनना नहीं है। लेकिन जूट केतने दिन तक ही छुपेगा। कभी न कभी तो सामने आएगा ही। किसी के होने की आहाट सुनकर गनपत और वो लड़की बहार आते हैं तो देखते हैं चमपा के साथ लक्षमी भी वहीं खड़ी होती है। गनपत को किसी लड़की के साथ देखकर लक्षमी गुस्से में कहती है। क्या कमी रह गई थी मुझ में जिसे पूरा करने के लिए तुम्हें इसके बास आना पड़ा। अब समझ में आया कि आपको मेरे माई के जाने की इतनी जल्दी क्यों रहती थी। क्योंकि इस लड़की के बिना आपसे रहा जो नहीं जा रहा था। सोच समझ के बोला करो, जैसा तुम सोच रही हो ना वैसा कुछ नहीं है। तुम पहले अपने आपको देखो, पती की जासूसी करते वे शरम तो आई नहीं तुम्हें। जासूसी की तभी तो सच सामने आया, आप रहे सी लड़की के साथ मैं जा रही हूँ। तुम पहले मेरी बात सुनो, ये जो लड़की है ना, ये मेरी बहन है। और मैं इस जोपडी में किस से मिलने आता हूँ, चलो, देख लो खुदी। लक्ष्मी जोपडी में जाती है और देखती है कि एक अंधी बुडिया अपनी आखरी सासे ले रही होती है। ये सब देखने पर कंपत उसे सच बताता है कि वो बुडिया कोई और नहीं, बलकि उसकी मा है और वो लड़की उसकी बहन। ये आप क्या बोल रहे हो? आपकी मा तो गाउं में हैं। हाँ हाँ वो मेरी मा है लेकिन जनम देने वाली मा नहीं जनम देने वाली मा ये है मेरी अगर तुम्हें यकीन न हो तो तुम जाके मा से पूछ सकती हो मुझे तुम से ये उमीद नी थी कि तुम मुझे पे शक करोगी आप मुझे ये पहले बता सकते थे सच्चाई जानने पर लक्षमी को बहुत बुरा लगता है कि उसने अपने पती पर शक किया और वो अपने पती से उसकी जासूसी करने के लिए उससे माफी मांगती है और उस दिन के बाद से उस पर शक करना छोड़ देती है और प्यार से अपना जीवन व्यतीत करने लगते है दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा